हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत एडिटिंग वगैरह करनी पड़ती है। तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक कर दिया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि वही हमें मोटिवेशन देता है और आपको नोटिफिकेशन देता है हमारी अपकमिंग वीडियोस की। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत amazing है, स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। अगर एंड तक देखेंगे तो काफ़ी कुछ आज की वीडियो से आप गेट कर पाएंगे। ओके दोस्तों, काफ़ी कुछ आज की वीडियो से आप समझ पाएंगे। ओके दोस्तों, तो आपको क्या करना है दोस्तों, एंड तक देखनी है ये वीडियो। ओके दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है दोस्तों। प्ले स्टोर पे ये ऐप आपको सर्च कर लेनी है, light S nine caller notification के नाम से। ओके दोस्तों, आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगी ये। ओके दोस्तों, इस तरीके से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, इसका लोगो भी आप देख सकते हैं। देन दोस्तों आपको क्या करना है, आपको करनी है ये ओपन। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, लेकिन उससे पहले ये आपसे मांगेगा परमिशन। परमिशन के लिए आपको कुछ नहीं करना, ये अपने आप आपको रीडायरेक्ट कर देगा जहाँ पे भी परमिशन को आपको अलाउ करना है। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर देख सकते हैं लिखा हुआ है active disactive caller colour. Okay दोस्तों, यानी कि एज इट्स नेम इंडिकेट, यानी कि जब भी आप पे कोई कॉल आएगी तो आप किस तरीके से इंटरफेस सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है wave colour, wave one colour, तो यहाँ पे आप कलर सेट कर सकते हैं। देखिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर्स हैं यहाँ पे। ओके, तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं तो आप सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, wave one and then wave two. Okay दोस्तों, इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। अब आपने एक चीज़ गौर की होगी, जैसे ही ये कलर चेंज कर रहे हैं, चलिए मैं इसकी ओपेसिटी बढ़ा देता हूँ थोड़ा। जैसे ही आप कलर चेंज करेंगे यहाँ पे साइड में कुछ वेव जा रही हैं जो इन कलर पे डिपेंड है। ओके दोस्तों, तो ये आप एडजस्ट इस तरीके से कर सकते हैं। अब इसका रिजल्ट क्या होगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। ओके दोस्तों, अब यहाँ पे आप चाहें तो इस तरीके से on the right surface, left surface और both you can use it like this. Okay दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा इसकी ओपेसिटी आप अपने आप अपने आप मैनुअली हैंडल कर सकते हैं, जैसे कि इस तरीके से कर सकते हैं। जैसे आप बढ़ाते चलेंगे ये डार्क होता चलेगा। वेव ओपेसिटी इस तरीके से इसकी आप कर सकते हैं। वेव टू पे आप ग्रीन वाले की ओपेसिटी कम कर सकते हैं, क्योंकि वेव टू कलर है ग्रीन, लाइट ग्रीन बोल सकते हैं जैसे।
ओके दोस्तों, देन दोस्तों इसके अलावा है एच बार विथ। इसकी विथ आप इस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा विथ पसंद नहीं है तो आप वेरी स्मॉल कर सकते हैं, स्मॉल कर सकते हैं, मीडियम कर सकते हैं, इधर लार्ज कर सकते हैं, यानी कि बिग कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ होता है इसका काम ख़त्म। अगर आप रेट करना चाहें इस एप्लीकेशन को तो आप रेट भी कर सकते हैं ये नीचे के ऑप्शन पे, ये कोई मैंडेटरी नहीं है। अब दोस्तों जैसे ही ये चीज़ सेट हो जाएगी, यानी कि अभी हो चुका है पूरी तरीके से सेट, आपने परमिशन दे दी है। अब दोस्तों ये चीज़ आपको शो होगी, जैसा कि मैंने बताया था active deactive caller deactive caller colour, यानी कि ये चीज़ें जो आपको वेव शो हो रही हैं ये आपको शो होंगी ड्यूरिंग द कॉल. ओके दोस्तों, जैसे ही आपके पास कोई कॉल आएगी तो इस तरीके से ये वेव आपके मोबाइल में शो होना स्टार्ट हो जाएंगी, जो कि काफ़ी कूल लगती है और बहुत सारे लोग इस चीज़ को यूज़ करते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी amazing है ये, मुझे अच्छी लगी, मैंने यूज़ करके देखी। अभी हो सकता है माइट भी ये थोड़ी अनोइंग लग रही हो, लेकिन जब कॉल आती है तो ये काफ़ी कूल लगती है। तो आप कलरिंग के अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। एक बार इस एप्लीकेशन को यूज़ ज़रूर कीजिएगा। ओके दोस्तों, amazing है ये एप्लीकेशन। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आया होगा किस तरीके से इस एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ज़रा से भी पसंद आई हो ये एप्लीकेशन तो वीडियो को लाइक करना बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है। ओके दोस्तों, और बेल आइकन को भी दबा देना। तो उम्मीद है अच्छी लगी होगी ये वीडियो आपको। तो बहुत जल्द मैं आपको मिलूंगा ऐसी amazing tips, tricks and videos के साथ और ऐप्स के साथ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, तो दोस्तों मैं विशाल अग्रवाल बहुत जल्द मिलूंगा आपको नई वीडियो में नई एप्लीकेशन या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।